जय श्री हरि विष्णु। Spiritual Gyan चैनल में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। भक्त भगवान मिलन की तीसरी कथा में आज जो कथा हम सुनने वाले हैं वो है शिवाजी महाराज के गुरु श्री रामदास जी को जब हनुमान जी ने दर्शन दिए कीर्तन में। समर्थ रामदास, इनका नाम नारायण सूर्यांजी पंत कुलकर्णी था। उनके पिता का नाम सूर्याजी पंत और माता का नाम राणूबाई था। वे राम और हनुमान के भक्त और वीर शिवाजी के गुरु थे। उन्होंने शक संवत 1603 में तिहत्तर वर्ष की अवस्था में महाराष्ट्र में सज्जनगढ़ नामक स्थान पर समाधि ली। उनके बारे में कहा जाता था कि उनका अपने इष्ट और उनके परिवार से संवाद होता रहता था। माना जाता है कि हनुमान जी उनके प्रति बहुत स्नेह रखते थे। एक बार समर्थ रामदास जी ने हनुमान जी से आग्रह किया कि उनके संकीर्तन में जो भी भक्त आए, आप उनको भी दर्शन देना। हनुमान जी ने कहा, ठीक है, जिस दिन आपका शुद्ध संकीर्तन होगा उसी दिन मैं दर्शन देने आ जाऊंगा। आसपास के क्षेत्र में संकीर्तन की मुनादी करवा दी गई और बता दिया गया कि इस बार के संकीर्तन में हनुमान जी दर्शन देंगे। बड़ी संख्या में लोगों ने इस संकीर्तन में भाग लिया। समर्थ रामदास जी संकीर्तन में आए और प्रभु श्री राम का ध्यान लगाकर बैठ गए। लोग इधर उधर झांकते रहे मगर कहीं हनुमान जी नहीं दिखे। थोड़ी देर बाद लोगों को ऊब होने लगी। धीरे धीरे वे संकीर्तन से उठकर जाने लगे। थोड़ी देर बाद वे लोग भी चले गए जो हनुमान जी का नाम सुनकर आए थे। लोगों के चले जाने के बाद भी समर्थ रामदास शुद्ध सत्संग के भाव में लीन थे। उन्हें लोगों के जाने का भान ही नहीं था। धीरे धीरे वाद्य यंत्र बजाने वाले भी एक दूसरे को इशारा करके खिसक गए। अब अकेले बचे रह गए तो समर्थ रामदास जी। तभी हनुमान जी आ गए। उन्होंने समर्थ रामदास को ध्यान से जगाया। तभी हनुमान जी से समर्थ रामदास जी ने भक्ति भाव से कहा, अरे आप कब आए? आप इन सत्संगियों को दर्शन दो। यह सुनकर हनुमान जी बोले, वे हैं कहाँ? रामदास जी ने कहा, वे सभी यहीं तो बैठे थे। हनुमान जी ने हंसते हुए कहा, मैं तो आ गया हूँ, लेकिन आपके भगत कहाँ गए? समर्थ रामदास ने चारों ओर देखा तो वे तो भौंचक्के रह गए। उन्होंने पूछा, भक्त कहाँ गए? हनुमान जी ने जवाब दिया, शुद्ध भाव नहीं था, विश्वास नहीं था तो टिके नहीं, सब चले गए। विषय विकार और संसार का आकर्षण उनको बुला रहा था। कुछ देर रुकने के बाद हनुमान जी ने कहा, जिस समय शुद्ध सत्संग होगा मैं आऊँगा, ऐसा मैंने बोला था। आपके चित्त में शुद्ध विचार हैं तो मैं आ गया हूँ। तो कैसी लगी आपको ये कथा? कमेंट सेक्शन में बताएं। वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को प्लीज़ शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें इसी तरह की और वीडियोस के लिए। Thanks for watching.